कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव और छत्तीसगढ़ के प्रभारी Sachin Pilot का Kirodi Lal Meena को कमजोर महकमे बांटे जाने को लेकर तंज कसा है। Sachin Pilot ने कहा कि जैसे विभाग बांटे हैं वह मुख्यमंत्री Bhajan Lal Sharma का विशेष अधिकार है। पायलट ने कहा कि Kirodi Lal Meena भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं जिन्होंने पांच साल सड़क पर उतरकर संघर्ष किया। पायलट बोले कि Kirodi Lal Meena के समर्थक क्या उम्मीद लगाए बैठे थे, उम्मीद थी कि उन्हें बड़ा पद मिलेगा, लेकिन जो विभाग दिया गया वह काट छाट कर दिया गया। बहुत सीमित कृषि विभाग दिया गया है, बाकी विभाग नहीं दिए गए। निर्णय सरकार और BJP का है, लेकिन ऐसा दिखता है कि जो मेहनत Kirodi Lal Meena ने भाजपा के लिए की थी उसका फल उन्हें नहीं मिला, उनके साथ न्याय नहीं हुआ है। वहीं Sachin Pilot ने भजनलाल सरकार के मंत्री बाबूलाल खराड़ी के बयान पर भी निशाना साधा, लेकिन साथ ही उन्होंने इशारों ही इशारों में पूर्व सीएम ashok gehlot पर भी निशाना साधा। पायलट बोले कि मंत्रियों को बहुत सोच समझकर बोलना चाहिए, बड़े पद पर बैठे कई लोगों की जुबान फिसलती है, सरकार की शुरुआत में ही दिक्कतें पैदा हो रही हैं। अब ऐसे में देखना काफी दिलचस्प होगा कि भजनलाल सरकार जो है वो कैसे राजस्थान को संभालती है। Sachin Pilot जो हैं वो विपक्ष के नेता हैं और वो अब जो है Kirodi Lal Meena को निशाने पर ले रहे हैं कि Kirodi Lal Meena को जो पद है Sachin Pilot के अनुसार वो पद उनके अनुसार नहीं है। Kirodi Lal Meena ने BJP के लिए काफ़ी कुछ किया है, काफ़ी मेहनत की है, उसके हिसाब से उन्हें जो पद सौंपा गया है वो काफ़ी छोटा पद है। कृषि विभाग दिया गया है लेकिन उसमें भी बहुत लिमिटेड चीज़ें उनको सौंपी गई है। ऐसे में उन्होंने Kirodi Lal Meena के साइड लेते हुए भजनलाल सरकार और साथ ही साथ BJP पर निशाना साधा है और ये कहा है कि Kirodi Lal Meena के लिए मुझे बुरा लग रहा है, उन्हें जो पद दिया गया, उन्हें जो विभाग दिया गया वो काफ़ी छोटा विभाग है। जिस तरीके से उन्होंने कार्य किया है उसके अनुसार मुझे नहीं लगता कि वो उन्हें ये पद देना चाहिए था, बल्कि वो एक बड़े पद के हकदार है, लेकिन उन्हें वो हक नहीं मिला है। अब ऐसे में Kirodi Lal Meena और BJP के जो दिग्गज नेता है वो क्या कुछ कहते नजर आते हैं वो देखना काफी दिलचस्प।